Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं Integration की Miscellaneous Exercise का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। Integrate the function one by x minus x cube. हमें इसको इंटीग्रेट करना है। इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप सभी कमेंट करके पूछते हो कि सर Miscellaneous Exercise इंपॉर्टेंट है या नहीं है। मैं ये कहता हूं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है Miscellaneous Exercise. स्किप नहीं करनी है किसी भी चैप्टर की, सारी एक्सरसाइज करनी है, सारे क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि most of the questions miscellaneous से पूछे जाते हैं। क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों में मिसलेनियस करनी जरूरी है। अब देखो क्वेश्चन क्या है, one by x minus x cube. अब इससे Miscellaneous Exercise में जितने भी क्वेश्चन होंगे ना, सारी प्रीवियस एक्सरसाइज के क्वेश्चन रिपीट होंगे, कुछ ना कुछ थोड़ी एडवांस लेवल के होंगे, बट कंसेप्ट वही यूज करने हैं आपको। अब इस क्वेश्चन में क्या कर सकते हैं हम, देखो one by x minus x cube दे रखा है, तो यहां से मैं एक्स कॉमन ले सकता हूं इसमें से, तो अंदर क्या बच जाएगा मेरे पास वन माइनस एक्स स्क्वायर। इसका आपको क्या करना है, Integration. अब यहां पे मुझे क्या करना है, पार्ट्स की फॉर्म में कर सकते हैं इसको, तो क्या बनेगा ये one by x, one minus x square को क्या लिख देंगे वन माइनस एक्स और one plus x equal to, यहां पे क्या करेंगे अब इन फैक्टर्स को ए बाय एक्स, एक एक फैक्टर को ले लेंगे, प्लस में b by one minus x और प्लस में c by one plus x हो गए या नहीं। अब इसका एलसीएम ले लो, लेफ्ट साइड क्या रहेगा one by x into one minus x one plus x, और इस तरफ क्या आ जाएगा यहां पे x into one minus x का square, one minus x one plus x one minus x का स्क्वायर, ये कैंसिल आउट हो गया। यहां पे x से x कट गया तो a into one minus x square, फिर प्लस में b into one plus x into x और प्लस में c into x into one minus x, ये आ जाएगा या नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आगे इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो वन इक्वल टू क्या हो गया, ए के अंदर मल्टीप्लाई की a minus a x square, b की मल्टीप्लाई करेंगे तो बी एक्स और प्लस में बी एक्स स्क्वायर, सी की मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का c x minus c x square, square वाली टर्म को अलग कर लो, वन इक्वल टू ये वाली, ये है स्क्वायर वाली टर्म, ये है और ये है, तो यहां पे क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाहर, अंदर क्या हो गया minus a plus b minus c, without उस वाली देखो क्या नाम है कांस्टेंट टर्म देखो क्या है, ए है अकेली और एक्स वाली b x plus c x है, तो यहां से एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बच गया बी प्लस सी और प्लस में ए, ये वैल्यू आ गई आपके पास। अब यहां पे कंपैरिजन कर लो, एक्स स्क्वायर है इस तरफ एक्स स्क्वायर की कोई भी टर्म नहीं है, तो क्या हो जाएगा minus a plus b minus c equal to zero हो गया। एक्स की भी टर्म इस तरफ नहीं है तो b plus c equal to क्या हो गया जीरो, ए कांस्टेंट है इधर कांस्टेंट वन है तो ए की वैल्यू हो गई वन।
ठीक है, ए की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन इस तरफ जाएगा तो b minus c equal to क्या हो गया वन, और b plus c equal to क्या हो गया जीरो। इनको सोल्व आउट कर लो, ये cancel out, b plus b क्या हो गया two b equal to one, और b की वैल्यू क्या आ गई वन बाई टू। B की वैल्यू वन बाई टू पुट करेंगे तो c की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का one by two. A B C तीनों वैल्यूज आपके पास आ चुकी। बस मेन काम यही होता है हमें ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करना। बाकी अब ए बी सी की वैल्यू को इनके अंदर हम क्या कर देंगे, पुट कर देंगे जहां पे हमने स्प्लिट किया था अपने पार्ट्स को। अब यहां आ जाओ तो क्या हो जाएगा Integration, ए की वैल्यू क्या है हमारी वन, तो यहां पे डी एक्स बाय एक्स, फिर प्लस में बी की वैल्यू वन बाई टू है तो one by two integration one by one minus x d x, c की वैल्यू माइनस का वन बाई टू तो माइनस बाहर, यहां पे वन बाई टू भी बाहर ले लेंगे, यहां पे क्या आ जाएगा d x by one plus x. ठीक है, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। डी एक्स बाई एक्स क्या हो जाएगा बच्चों, log x, फिर प्लस में वन बाई टू ये क्या हो जाएगा log of one minus x, mod लगा लेंगे इसका, फिर माइनस का वन बाई टू ये क्या हो जाएगा log of one plus x, इसका भी मोड और प्लस में सी। ठीक है, आगे आओ, ये क्या हो गया log x, इन दोनों में से वन बाई टू बाहर, और यहां पे क्या आ गया log of one minus x minus log of one plus x. अब ये मेरे पास फॉर्मूला बन गया log m minus log n का, तो ये अप्लाई कर देंगे यहां पे तो क्या आ गया log x plus में one by two log of one minus x by one plus x और प्लस में c। ये मेरे पास क्या आ गया आंसर। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एनसीईआरटी में कुछ इनका एलसीएम लेके सिंप्लीफाई कर रखा है, आप इसको यहीं छोड़ सकते हो, ये आंसर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। उसमें कुछ वन बाई टू लॉग करके और फिर ये एक्स का स्क्वायर कर रखा होगा और नीचे मेरे ख्याल से वन माइनस एक्स स्क्वायर बनेगा। उसके लिए आपको दो तीन स्टेप और करने पड़ेंगे, उनकी जरूरत नहीं है। ये आंसर बिल्कुल करेक्ट है। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.